हेलो दोस्तों, नमस्कार, आप सभी का स्वागत है एनिमे की इस दुनिया में। तो इस एपिसोड की स्टार्टिंग में हम एकेडमी के सभी प्रोफेसर्स को देखते हैं जो कि टेस्ट का रिजल्ट डिसाइड कर रहे थे। वहां पर एक प्रोफेसर कहते हैं कि इस बार भी हर साल की तरह एक भी कॉमनर अल्फा क्लास में नहीं जा पाएगा। <laughs> जिस पर एक लेडी प्रोफेसर कहती है कि आप सही कह रहे हो, बल्कि कॉमनर्स को तो खुद को लकी मानना चाहिए कि हम उन्हें अपनी एकेडमी में आने भी दे रहे हैं, जिसे सुनकर सब लोग कॉमनर्स का मजाक उड़ाकर हंसने लगते हैं। लेकिन तभी वहां पर हेड टीचर सबको चुप कराते हुए कहते हैं कि आप सभी शांत हो जाइए, एक कॉमनर स्टूडेंट को अल्फा क्लास में डालने का रिकमेंडेशन मिला है जो कि प्रोफेसर ब्रिगिटे ने दिया है। और तभी प्रोफेसर ब्रिगिटे डेजर की प्रोफाइल ओपन करके सबको दिखाते हुए कहती है कि मेरे ख्याल से इस लड़के को अल्फा क्लास में जाना चाहिए। और इसी के साथ ये सीन यहीं पर कट होता है। अगले सीन में हम देखते हैं कि सारे स्टूडेंट्स अपना रिजल्ट चेक कर रहे थे और वहां हर बार की तरह वही होता है, सभी नोबल्स के बच्चे अल्फा क्लास में जाते हैं और सारे कॉमनर्स बीटा क्लास में जाते हैं। यहाँ पर डेजर भी बीटा क्लास में होता है। अब हमें भले ये सुन के हैरानी हो रही है, लेकिन उसे ज्यादा हैरानी होती नहीं है, क्योंकि टीचर्स को बात करते हुए तो हमने देखा है, उसने थोड़ी देखा, वो तो एनिमे के अंदर है। लेकिन तभी वो देखता है कि रोमांटिका भी बीटा क्लास में है और यह देखकर वो सदमे में होती है, क्योंकि वो तो एक नोबल फैमिली से थी और अब उसको हैरानी होती है कि अरे बाप रे, ये कैसे हो गया। खैर आगे जब उनकी क्लास स्टार्ट होती है तो वे लोग एक टूटे फूटे पुराने क्लासरूम में बैठे हुए थे और वो देखकर रोमांटिका काफी ज्यादा निराश भी थी। तभी वहाँ पर टीचर जो थे वो कहते हैं कि मैजेस को सर्कल के हिसाब से रैंक दिया जाता है। सबसे लोअर सर्कल में वन होता है और सबसे हाई सर्कल में सेवन होता है। एंटेलेंस के एग्जाम में भी तुम लोगों को सर्कल के हिसाब से ही प्लेस किया गया था। अल्फा क्लास में होने के लिए तुम्हें कम से कम सर्कल दो में तो आना ही पड़ेगा। इसका मतलब है कि तुम सब लोग सर्कल वन में हो। तुम सबके पास ना वो स्किल्स नहीं है जो शेडो वर्ल्ड में सर्वाइव करने के लिए चाहिए। ये सुनकर रोमांटिका अंदर ही अंदर बहुत ज्यादा गुस्सा हो रही थी और वो सोचती है कि मेरा रैंक तो सर्कल टू है, लेकिन फिर भी मुझे बीटा क्लास में रखा गया। तभी उसकी नजर पास में बैठे डेजर पर जाती है। वो सोचती है कि इसने तो उस मैजिक नाइट को भी हरा दिया था, लेकिन फिर भी ये बीटा क्लास में क्यों है। तभी डेजर वापस से पहले की तरह रोमांटिका की तरफ देखकर स्माइल करता है। ही ये देखकर तो रोमांटिका गुस्से से भर जाती है, मेरी तरफ देखकर स्माइल करना बंद करो। आगे डेजर उसकी और प्रोफेसर ब्रिगिटे की बात याद करता है, जहां वो प्रोफेसर से कह रहा था कि आपने मेरे ऑर्फेनेज के लिए जो कुछ भी किया है उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। जिस पर प्रोफेसर कहती है कि मुझे खुशी है कि तुम्हें अभी भी सब कुछ याद है और तुम बड़े होकर इतने अच्छे मैच भी बन गए हो। किसी ने अपने सपने में भी नहीं सोचा होगा कि तुम एजेस्ट को धूल चका दोगे। वैसे मैंने तुम्हें अल्फा क्लास में डालने की कोशिश भी की थी, लेकिन सारे प्रोफेसर्स नोबल होने की वजह से उन्होंने ये होने ही नहीं दिया। जिस पर डेजर्ट सोचता है कि इन लोगों ने नोबल्स और कॉमनर्स के बीच में एक दीवार बना रखी है और इसकी वजह से सिर्फ मेरा ही नहीं बल्कि कई सारे टैलेंटेड स्टूडेंट्स का भी टैलेंट बाहर नहीं आ पाएगा और इसीलिए मुझे जितना हो सके इन टैलेंटेड स्टूडेंट्स को बाहर निकालना होगा, चाहे कुछ भी हो जाए। जिसके बाद अगले सीन में हम देखते हैं कि रोमांटिका एक जगह पर बैठकर बीटा क्लास में ना होने का गम मना रही थी। <laughs> वाह वाह! पर तभी उसके पास एक लड़का आकर कहता है कि तुम रोमांटिका ही हो, है ना? जिस पर रोमांटिका हाँ में जवाब देती है और पूछती है कि तुम कौन हो? तो वो लड़का कहता है कि मैं डोनेटा हूँ, मैं तुम्हारी तरह एक न्यू स्टूडेंट हूँ लेकिन अल्फा क्लास में हूँ। दरअसल मैं पार्टी मेंबर ढूंढ रहा था और इसीलिए मैं तुम्हारे पास आया हूँ। जल्द ही मैं ब्लू मून ज्वाइन करने वाला हूँ जो कि एकेडमी की सबसे पावरफुल पार्टी है और उसमें क्लास के टॉप स्टूडेंट्स हैं। मेरे यहाँ पर आने का मकसद ये है कि मैं तुम्हें भी इनवाइट करने आया हूँ क्योंकि तुम्हारी स्किल्स काफी शानदार हैं। ये सुनकर रोमांटिका सोचती है कि अगर मैं ब्लू मून ज्वाइन कर लेती हूँ तो शायद अल्फा क्लास में भी जा सकती हूँ। लेकिन तभी डोनेटा उसका हाथ पकड़कर कहता है, लेकिन मेरी एक शर्त है, तुम काफी क्यूट हो और मैं चाहता हूँ कि इसके बदले में तुम मेरी गर्लफ्रेंड बन जाओ। जिसे सुनकर रोमांटिका कहती है, हैं? ये कैसी बात कर रहे हो तुम, हम तो सिर्फ आज ही मिले हैं। जिस पर डोनेटा कहता है कि मैंने तुम्हें एंट्रेंस एग्जाम में देखा था और देखते ही प्यार हो गया था और मुझे लगता है कि यह काफी बुरी बात है कि तुम्हें इन घटिया नीच कॉमनर्स के साथ बीटा क्लास में रहना पड़ रहा है, इसीलिए मैं चाहता हूं कि तुम मेरे साथ चलो। यह सुनकर रोमांटिका कहती है कि मुझे सोचने के लिए थोड़ा टाइम चाहिए, जिस पर डोनेटा मान जाता है और अपनी पॉकेट से कुछ निकालकर रोमांटिका को देता है और कहता है कि यह एक कैमोविन है और मेरे होम टाउन में हम ये उसे ही देते हैं जिसे हम प्यार करते हैं। आगे जब रोमांटिका उसे ओपन करती है तो उसमें से एक काफी सुंदर नेकलेस निकलता है। उसे देखकर डोनेटा वहां से निकल जाता है, पर तभी अचानक से डेजर उसके पीछे आ जाता है। हेलो मिस रोमांटिका, जिसे देखकर रोमांटिका एकदम घबरा कर नीचे गिर जाती है और पूछती है कि तुम यहाँ पर क्या करने आए हो? जिस पर डेजर कहता है कि मैं भी तुम्हें वही पूछने आया हूँ जो डोनेटा ने पूछा था। यह सुनकर रोमांटिका कहती है कि तुम्हें कौन अपना बॉयफ्रेंड बनाएगा, बिल्कुल भी नहीं, कभी नहीं। जिस पर डेजर कहता है अरे नहीं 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 देवी जी, आप मुझे गलत समझ रही हैं, मैं तो तुम्हें मेरी पार्टी में शामिल करना चाहता हूँ। जिस पर रोमांटिका कहती है कितने अजीब हो यार तुम, मैं एकेडमी के टॉप पार्टी में शामिल ना होकर एक बीटा क्लास के स्टूडेंट की पार्टी में क्यों ज्वाइन होना चाहूंगी। जिस पर डेजर मन में सोचता है कि आगे जाके यही तो तुम्हारी सबसे बड़ी गलती होगी। आगे रोमांटिका कहती है कि अगर अब तुम्हारा हो गया हो ना तो यहाँ से जाओ। जिस पर डेजर अपने पॉकेट से एक पेपर निकालकर टेबल पर रखता है और कहता है कि इसे तभी पढ़ना जब तुम्हारे आसपास कोई हो ना। यह देखकर रोमांटिका उसका मजाक उड़ाने लगती है। क्या लिखा है इस पेपर में, बोलो, जरूर तुमने कोई शर्मनाक चीज ही लिखी होगी इसमें। जिस पर डेजर उसके पास जाकर उसके कान में कहता है कि पढ़ने के बाद इस लेटर को जला देना और मैं ये तुम्हारी भलाई के लिए कह रहा हूँ। आगे जब डेजर के जाने के बाद रोमांटिका लेटर को पढ़ती है तो वो काफी ज्यादा हैरान हो जाती है और सोचती है कि डेजर को इस बारे में कैसे पता चल गया। इसके बाद जब डेजर वहां से जा रहा था तो वो एक लड़के को देखता है जिसका नाम पराम होता है। उसे देखकर वो सोचता है कि मेरे पास्ट में आने से पहले जितने भी वॉरियर्स इस बैटल में शामिल हुए थे उनमें से यही सबसे तेज था। वो उस टाइम कितना ज्यादा स्ट्रोंग था जबकि उसे कोई ट्रेनिंग भी नहीं मिली थी। इस बार तो वो और भी ज्यादा स्ट्रोंग बन सकता है। तभी रोमांटिका भी उसका पीछा करते हुए वहां पहुंच जाती है और उससे वो सवाल पूछने ही वाली होती है कि डेजर उससे कहता है कि अभी प्रैक्टिस मैच स्टार्ट होने वाला है, इसलिए शांत हो जाओ। और इसी दौरान हम देखते हैं कि पराम एक लड़के के साथ फाइट करने वाला था। पराम को देखकर इधर रोमांटिका पिघल जाती है क्योंकि उसे वो काफी ज्यादा क्यूट लग रहा था। आगे पराम एक काफी बड़े स्वॉर्ड को उठाकर फाइट करने का डिसाइड करता है और यह देखकर डेजर थोड़ा कंफ्यूज हो जाता है। फिर जब पराम और उस अल्फा क्लास के लड़के के बीच में फाइट स्टार्ट होती है तो पराम उसकी तरफ भागकर उस पर लगातार अटैक करने लगता है, जिससे वो लड़का पीछे हट जाता है। डेजर उसे देखकर सोचता है कि पराम अपने स्वॉर्ड को बिना सोचे समझे ही घुमा रहा है और वो इतना बड़ा स्वॉर्ड क्यों यूज कर रहा है। तो इधर पराम और उस लड़के के बीच में फाइट जोरों शोरों से चल रही थी, लेकिन तभी वो लड़का पराम के अटैक से बचकर उसके ऊपर एक जोरदार अटैक करता है और उस अटैक के कारण पराम की स्वॉर्ड दूर जाकर गिरती है और पराम हार मान लेता है। लेकिन मैच खत्म होने के बाद भी वो नोबल लड़का पराम को बहुत ही बेरहमी से मारने लगता है और उसे देखते से डेजर उसको बचाने के लिए भागता है और वहां पर जाकर उस लड़के से कहता है कि मैच तो खत्म हो गया है ना, तो तुम अब इसे क्यों मार रहे हो? लगता है इसके अटैक से तुम्हें काफी ज्यादा दर्द हुआ था, है ना? ये सुनकर वो लड़का गुस्से से भरा जाता है और डेजर पर अपनी पावरफुल स्वॉर्ड से अटैक कर देता है, लेकिन डेजर उसके स्वॉर्ड के अटैक को अपने हाथ से रोक लेता है, जिससे उसकी स्वॉर्ड के दो टुकड़े हो जाते हैं। अरे बाप रे, ये तो हाथ नहीं हथौड़ा है। और डेजर फिर उसकी तरफ गुस्से से देखकर कहता है कि तुम मैच जीत चुके हो और क्या चाहते हो? जिस पर वो लड़का कहता है कि तुम्हें तो मैं बाद में देख लूंगा, तुम्हें इसकी भारी कीमत चुकानी पड़ेगी। और वो लड़का वहां से चला जाता है। इसके बाद हम देखते हैं कि पराम डेजर के हाथ में बैंडेज लगा रहा होता है और वो उससे माफी मांगते हुए कहता है कि माफ करना दोस्त, लेकिन अब मेरी वजह से तुम्हारे राइट हैंड में कुछ दिनों के लिए दर्द रहेगा। जिस पर डेजर कहता है कि तुम्हें बचाने का फैसला मेरा खुद का था, इसलिए तुम्हें खुद को दोष देने की जरूरत नहीं है। खैर आगे फिर वो लोग आपस में अपना इंट्रोडक्शन करते हैं, लेकिन जब डेजर पराम को उसके नाम से बुलाता है तो पराम के मन में लड्डू फूटने लगते हैं और शर्म के मारे उसका मुंह लाल हो जाता है। मुझे लगता है इसके बारे में हमें आगे बात नहीं करनी चाहिए। तो इसके बाद पराम जाते जाते डेजर से कहता है कि आज तुमने मुझे प्रोटेक्ट किया है, इसलिए फ्यूचर में कोई भी काम हो तो मुझे जरूर बताना। जिस पर डेजर हाँ में जवाब देता है, ठीक है। उसके जाने के बाद डेजर रोमांटिका से कहता है कि क्या तुम्हें मुझसे कुछ पूछना नहीं था, चलो कहीं और जाके बात करते हैं। फिर रोमांटिका उससे पूछती है कि तुमने इस लेटर में जो लिखा है उसके बारे में किसी और को बताया तो नहीं है ना? जिस पर डेजर कहता है बिल्कुल नहीं, मैं क्यों बताऊंगा। हाँ लेकिन प्रोफेसर्स को ये बात पता है, हाँ इसीलिए तो तुम्हें बीटा क्लास में रखा गया है, जबकि तुम तो एक नोबल हो और तुम्हारी स्किल्स भी कमाल की है। प्री लिचा किंगडम जो कि यहाँ से 100-200 किलोमीटर दूर है, वहाँ के एक मर्चेंट ने ट्रेडिंग करके लाखों रुपए कमा लिए थे। उस कॉमनर मर्चेंट ने एक गरीब नोबल से उसका टाइटल खरीद लिया और ईरू का सरनेम हासिल कर लिया। और ये सब तब की बात है जब तुम 4 साल की थी। रोमांटिका, ईरू, और हाँ भले तुम्हारी फैमिली ने नोबल का टाइटल खरीद लिया हो, लेकिन तुम अपने कॉमनर खून को नहीं बदल सकती हो। और हमारे प्रोफेसर्स का यही मानना था, जिस वजह से तुम्हें बीटा क्लास में डाला गया है। तुम्हें ना ब्लू मून में ज्वाइन होने के ऑफर को मना कर देना चाहिए, क्योंकि उसमें ना सिर्फ नोबल्स ही ज्वाइन कर सकते हैं। जिस पर रोमांटिका कहती है कि ऐसा नहीं है, मुझे यकीन है डोनेटा मुझे जरूर प्रोटेक्ट करेगा। जिस पर डेजर कहता है कि क्या तुमने सुना नहीं वो कॉमनर्स को कैसे नीच और घटिया कह रहा था, और मुझे पूरा यकीन है कि तुम ये इमेजिन कर सकती हो कि जब डोनेटा को सच्चाई का पता चलेगा तो वो कैसा बिहेव करेगा। और अगर अब मेरी इतनी बातें बताने के बाद भी तुम मुझे मना करोगी तो ठीक है, फिर मैं अकेला ही पराम के साथ पार्टी बना लूंगा। जो सुन के रोमांटिका कहती है कि तुम मुझे बिल्कुल समझ नहीं आते, तुम हमेशा एक अजीब सी स्माइल करते रहते हो, मेरी फैमिली के बारे में इतना सब जानते हो और एंट्रेंस एग्जाम के टाइम पर इतना बेफिक्र रहने के बाद भी एक मैजिक नाइट को हरा देते हो, और सबसे अजीब तो वो तुम्हारा इन्वर्सिंग स्पेल है, तुम सबसे लो सर्कल में होने के बाद भी ये कैसे कर लेते हो। ठीक है, मैं तुम्हारी पार्टी में ज्वाइन हो जाऊंगी और एक दिन ना ये तुम्हारे सारे राज सबके सामने लेकर आऊंगी, तुम बस देखते जाओ। भाभी अपनी पार्टी में आने के लिए तैयार है रे, वाह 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 वाह। इसके बाद वो दोनों हाथ मिलाते हैं और इसी के साथ ये एपिसोड यहीं पर खत्म होता है।